ये चीज़े आपको आसानी से समझ में आगी, अब चलिए question number 5 पे चलते हैं, पाँचवा, पाँचवा को भी तो देखना है जरूरी न, तो fifth number को देख सकते हैं, मैं try करूंगा maximum कि जितने भी questions मैं बता रहा हूँ, उनकी questions आपको यहाँ पर attach कर दूँ कि ताकि आपको idea मिल सके तो question number 5 का answer ठीक है, यह भी question number 1 ही चल रहा है, और question number 5 में जो पूछा है, वो पूछा है types of support, तो types of support आपको पता ही है, यहाँ पर heading ऐसे डाल लेना, अलिक देना ऐसे types of support, यहाँ अब सिप नाम बोला है, बाकी तो अप लिक सकते हैं, देखिए पहला होता है simple support, मैं आप लिक support भी देता हूँ, हाला कि अपने videos में मैंने already सब कुछ समझाया है, अगर किसी ने देखा है, तो आसानी से समझ में आ जाएगा, फिर आ जाएगा roller support, roller support होता है, तीसरा आता है, एक आता है hinge support, hinge support, और चौथा आता है fix support, यह इतना तो लिखना है, ठीक है? यह चीज़े अगर लिख देते हैं तो आपका अचानी से समझ में आ जाएगा, analyst ही बोला है,